ओम शांति। मैं डॉक्टर सचिन परब मुंबई से बोल रहा हूँ। स्वास्थ्य की सीरीज़ में हमने संपूर्ण स्वास्थ्य के बारे में देखा कि कैसे संपूर्ण स्वास्थ्य माना जीवन में संतुलन होना ज़रूरी है और जो प्रमुख डायमेंशंस ऑफ हेल्थ या स्वास्थ्य हमने देखे, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक, इसमें से शारीरिक स्वास्थ्य के बारे में हम आज देखने वाले हैं। ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस समय लोग अपने शरीर के प्रति काफ़ी जागरूक हो चुके हैं। अभी शरीर में क्या है तो शरीर में अलग-अलग संस्थाएं हैं। ऊपर से लेकर माना सिर से लेकर पैर के अंगूठे तक शरीर के अंदर अलग-अलग सिस्टम्स है। जैसे ये मस्तिष्क है जिसे हम नर्वस सिस्टम कहते हैं, जिसमें मस्तिष्क, मज्जा रज्जु और सब नसें होती है। उसके बाद छाती के अंदर दिल है जिसको हम कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, दिल के साथ नीला और रोहिणी ये सब खून की नलिकाएं भी होती है। फिर उसके बाजू में ही फेफड़े है, श्वसन संस्था है, फिर पेट में पचन संस्था है और उसके साथ में ये हाथ और पैर की मांसपेशियां है, तो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम हम कहते हैं, मांसपेशियां और हड्डियाँ, और त्वचा है, फिर प्रजनन संस्था है और उत्सर्जन संस्था है। ये सब संस्थाएं हमारे शरीर के अंदर है। तो शारीरिक स्वास्थ्य माना आपके शरीर के अंदर ये जितनी भी संस्थाएं हैं ये आपस में तालमेल से चल रही हो और सभी अपने ऑप्टिमम फंक्शन पे चल रही हो, माना सभी का कार्यक्षमता बहुत अच्छी है। शारीरिक स्वास्थ्य में इस समय अगर आप मुझे कहो तो leading cause, number one cause है मृत्यु का, वो है हार्ट की बीमारियाँ, हार्ट अटैक से। तो टॉप मोस्ट जो बीमारियाँ आती है वो है हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर, मधुमेह या पैरालिसिस या लकवा कहते हैं, ये शरीर से जुड़ी हुई और इसके साथ कैंसर, ये शरीर से जुड़ी हुई बीमारियाँ हैं। अगर हमको शरीर का स्वास्थ्य अच्छा रखना है तो मुख्य तीन बातों के ऊपर हमको ध्यान देना चाहिए। वो तीन बातें हैं कि हमारा भोजन, दूसरा है कसरत या व्यायाम और तीसरा है रेस्ट या नींद। ये तीन बातें अगर हम अच्छी तरह से संभालते हैं तो हम अपने शरीर को काफ़ी हद तक स्वस्थ रख सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट मैं जो इस समय देख रहा हूँ भोजन, और भोजन के बारे में बहुत सारी थेरीज है, डाइट्स के बहुत सारे प्रकार है। इस समय हम देख रहे हैं कि मनुष्य की जीवन शैली ऐसे हो गई कि उसका सीडेंटरी लाइफस्टाइल है, माना शरीर का व्यायाम नहीं होने के वजह से ज़्यादातर लोग कंप्यूटर के सामने बैठे रहते हैं या ऑफिस में बैठे रहते हैं, इसलिए मोटापा का शिकार होते हैं और शरीर का मन के ऊपर इफेक्ट आता है तो मानसिक बीमारियों के भी शिकार होते हैं। तो भोजन में बेसिक प्रिंसिपल ये ध्यान में रखना है कि हमको प्लांट बेस्ड डाइट लेना चाहिए, माना हमारे भोजन में ज़्यादातर रेशा होना चाहिए, फाइबर होना चाहिए। तो फाइबर वाला डाइट कौन सा है? तो सभी सब्ज़ी और फल ये इसमें आता है। भोजन संतुलित आहार होना चाहिए जिसमें हमारे शरीर को आवश्यक सभी पोषक तत्व मिले। तो उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, पानी ये महत्वपूर्ण है और साथ में सूर्य प्रकाश, ये अगर हम लेते हैं तो हम पहले कंसेप्ट को अच्छी तरह से ध्यान रखते हैं। दूसरा है कसरत, बहुत इम्पॉर्टेंट है कि रोज़ आ, कम से कम एक घंटा तो पैदल करना चाहिए। अंग्रेज़ी में कहते हैं walking is the queen of exercise. अगर आप जिम में जा सकते तो अच्छा है, लेकिन नहीं जा सकते तो कम से कम पैदल करना चाहिए। इससे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। केवल शरीर ही ठीक नहीं रहता, शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज वॉकिंग है। मानसिक तनाव भी कम होता है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आता है, मधुमेह भी नियंत्रण में आता है और नींद भी अच्छी आती है। और तीसरा और महत्वपूर्ण है नींद। इस समय मेरे पास नींद डिस्टर्ब होने के काफ़ी केसेस है, इनको हम इंसोम्निया कहते हैं या नींद की बीमारियाँ। नींद की बीमारियाँ बहुत प्रकार की है, लेकिन इस समय नींद बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि तनाव में नींद अफेक्ट होती है। तो नींद कम से कम छः से आठ घंटा होनी चाहिए और गहरी होनी चाहिए। तो जितनी हमारी नींद गहरी होंगी और उम्र के हिसाब से बच्चे ज़्यादा सोते हैं, बूढ़े लोगों को कम नींद लगती है, एडल्ट को चार से छः घंटा नींद है। जो योगी होते हैं उनकी अगर योग की अवस्था अच्छी है तो कम नींद हो उनको ज़रूरत है। लेकिन ये भोजन, व्यायाम और नींद को हम अच्छी तरह से जीवन में संतुलित मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो हम अपने शारीरिक स्वास्थ्य को अच्छा रख सकते हैं। अगर हमारा शरीर अच्छा है तो हम अपना जॉब भी अच्छा कर सकते हैं, घर में भी अच्छे रह सकते हैं और समाज के प्रति अपना योगदान भी दे सकते हैं। तो चेक करना चाहिए कि मेरा शारीरिक स्वास्थ्य ठीक है या नहीं। इसका मतलब मेरा पल्स, ब्लड प्रेशर, रेस्पिरेशन, सांस लेने का, मेरा सांस फूलता है नहीं फूलता है, मेरी कैपेसिटी कितनी है, इन सब बातों को चेक करेंगे नियमित रूप से तो हम अपने शारीरिक स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं। इस समय के किलर्स बीमारियां जो है, हार्ट अटैक, मधुमेह, ब्लड प्रेशर, इसके लिए नियमित रूप से हम कहेंगे साल में एक बार अपने पूरे बॉडी का चेकअप करेंगे तो भी हमको पता चलेगा कि हम अर्ली स्टेज में बीमारी को कैच कर सकते हैं। तो अपने शारीरिक स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान देंगे। अच्छा, ओम शांति।